Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे what is a fair trial. जी हाँ, देखिए Chapter पूरा कंप्लीट हो चुका है, ये लास्ट टॉपिक है। हमने सारी जो इंपॉर्टेंट चीजें थी जो हमें समझना चाहिए थी कब, अगर आपको Criminal Justice System समझना है तो, तो हमने वो सारा सब कुछ देख लिया कि किस तरह से Criminal Justice System में कौन-कौन लोग इंक्लूडेड होते हैं, उनका क्या काम होता है, ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं Chapter में। I hope आपको ध्यान भी है और समझ में भी आई ये सारी चीजें। अब जो लास्ट टॉपिक है आपका वो क्या बोलता है, what is a fair trial. एक fair trial क्या होता है? Fair trial मतलब क्या है? एक ट्रायल मतलब क्या है, जो मुकदमा चलता है। जैसे हमने देखा अभी कि पूरा का पूरा मुकदमा चलता है। शांति के केस में आपने देखा कि पुलिस कंप्लेंट करती है, कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट में जाते हैं और डिसीजन मिलता है, तो पूरा जो मुकदमा चलता है ना, इसे ट्रायल कहा जाता है। ठीक है, तो एक जो ट्रायल है वो फेयर होना चाहिए। फेयर मतलब जस्ट होना चाहिए। जस्ट समझते हैं मतलब एकदम जैसे आप न्याय लेने जा रहे हो तो न्याय भी न्यायपूर्ण तरीके से मिले। ठीक है, मतलब आपका जो मुकदमा है वो एकदम कैसा चले, जस्टिशिएबल हो, जिसपे आप कह सकते हो कि हाँ यार मुझे सही तरह से न्याय मिला है। ठीक है, सही तरह से मुकदमा चला है, वो fair trial, अ, ट्रायल कहलाएगा। सिंपल सी चीज। अब देखो क्या है, imagine a situation where Shanti's case was, uh, prosecuted in very different way. Shanti का केस हमने देखा कि किस तरह से प्रोसिक्यूट हुआ था, वो आपको पता है। लेकिन एक सिचुएशन आप इमेजिन करो, ठीक है, जस्ट इमेजिन कि इस तरह से अगर शांति के केस को क्या किया जाता, प्रोसिक्यूट किया जाता कि what if the court did not give a copy of chargesheet and statements of witness to Shanti. ठीक है, शांति को अगर क्या होता है कि चार्जशीट वगैरह नहीं मिलती तो क्या होता, ठीक है, शांति को ये नहीं बताया जाता कि आपके अगेंस्ट में किसने आरोप लगाया तो क्या होता। ठीक है, what if he held the, uh, trial, he मतलब कौन है, जज। ठीक है, what if, uh, what if he held the trial in secret location where neither Shanti nor Sushil were present. ठीक है, अगर जो जज हैं तो जज अगर क्या करते कि ट्रायल ऐसी जगह कंडक्ट करवाते जहां ना शांति को बुलाते ना सुशील को बुलाते और बस वो तय कर लेते आपस में कि हाँ ये गुनहगार है, तो कैसा होता वो ट्रायल, मतलब आपको इमेजिन करना है बस। ठीक है, what if he, uh, did not give Shanti lawyer, अगर जज शांति को क्या मिलते हैं, लॉयर नहीं देते, जैसे हमने देखा था कि रॉय जो थी, ठीक है, तो वो, अ, डिफेंस लॉयर थी शांति की, अगर वो लॉयर देते ही नहीं जज शांति को तो क्या सिचुएशन होती। ठीक है, what if the advocate Roy was not given enough time to question the witnesses of the prosecution such as Mrs. Shinde and instead had already decided that Shanti was guilty. अगर मान लीजिए कि जो एडवोकेट, एडवोकेट रॉय थे, थी, थी, ठीक है, जो शांति की क्या थी, डिफेंस लॉयर थी, वो एडवोकेट रॉय अगर क्या करती, वो क्वेश्चन, उसे उन्हें क्वेश्चन पूछने नहीं दिया जाता कि आप मिसेस शिंदे से क्वेश्चन पूछ सको, या फिर एडवोकेट, एडवोकेट रॉय जो थी तो वो परसीव कर लेती कि हाँ शांति ही चोर है, तो क्या सिचुएशन होती। अभी जो हमने सारी आ, मतलब सिचुएशंस आपको इमेजिन करवाई है, अगर ये सब कुछ होता तो एक क्लियर कट केस होता ऑफ अनफेयर ट्रायल। ठीक है, ये जो मुकदमा चलता तो ये मुकदमा कैसा रहता, अनफेयर रहता। क्यों? क्योंकि आप अक्यूज्ड को मौका नहीं दे रहे हो, जो डिफेंस लॉयर है उससे मौका नहीं दे रहे हो पूछने को, डिफेंस लॉयर प्रिज्यूम करके बैठ गया है, ठीक है, और पब्लिक डोमेन में कुछ नहीं हो रहा। तो ये क्या हो रहा है, एक अनफेयर केस का सीधा कट, सीधा सा क्या सिंपल सा एग्जांपल देखने को मिल रहा था। Then what is a fair trial, चलो ये तो अनफेयर हो गया, हटा दो इसे, अनफेयर हो गया, लेकिन अब आप ये बताओ फेयर क्या है। तो फिर अगर ये अनफेयर है तो फेयर क्या है आपको ये बताना होगा, ठीक है। तो अब देखिए समझिए fair trial क्या होता है वो बताते हैं हम आपको। अब क्या होता है, for a fair trial, for a trial to be fair several different procedures have to be observed. अगर आप चाहते हैं कि किसी भी ट्रायल को, किसी भी मुकदमे को, किसी भी केस को फेयर कहा जाए, अगर मान लो कोई केस हुआ है और उस केस का जो पूरा ट्रायल चला है कोर्ट में, जो मुकदमा चला है, तो फेयर हो, जस्टिफाइड हो, तो उसे उसके फेयर होने के लिए हमारे आ, मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जैसे आप देखोगे आर्टिकल 21 दिया है, ठीक है, राइट टू लाइफ। अब राइट टू लाइफ के हिसाब से ये राइट टू लाइफ हमारा ये भी बोलता है, देखो राइट टू लाइफ एक बहुत ब्रॉड राइट है और जो कंटिन्यूसली एक्सपेंड होते जा रहा है। आप जैसे अभी छोटी क्लासेस में ध्यान नहीं देते, लेकिन क्या होता है कि करंट अफेयर के साथ आप रिलेट करोगे तो हर साल कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट जजमेंट में राइट टू लाइफ में राइट टू प्राइवेसी भी आएगा, राइट टू लाइफ में ये भी आएगा, सेफ एनवायरनमेंट भी आएगी। तो राइट टू लाइफ जो है आपका, ये अधिकार आपका बढ़ते जा रहा है, ठीक है। तो उसी राइट टू लाइफ में आपको ये भी अधिकार होता है कि आपके ऊपर अगर मुकदमा चल रहा है, आपके ऊपर किसी प्रकार का केस चल रहा है, if you are accused of something then you must have a fair trial to prove yourself innocent. आपके पास में ये राइट होना चाहिए कि आपके पास अधिकार हो, आप अपने आप को इनोसेंट प्रूव करने के लिए एक fair trial एंजॉय करो, ठीक है। तो स्टेट राइट टू लाइफ, ठीक है, ये जो है तो ये क्या बोलता है, states that person life और liberty can be taken away only by following a reasonable and just legal process, ठीक है। अब देखो क्या है, reasonable and just legal procedure की अगर बात कर रहे हैं वो, तो समझना इस चीज को, अगर मान लो कि शांति के साथ में fair trial नहीं होता तो क्या होता है, शांति को सजा सुनाई जाती, शांति को सजा सुनाई जाती है। अब मान लो चलो शांति के ऊपर मर्डर, दो तीन मर्डर का आरोप होता तो शांति को लाइफ इंप्रिजनमेंट मिल जाता, जीवन भर क्या कारावास में रहना उसे, ठीक है। तो अब ये क्या हो रहा है कि आपने किसी इंसान की लाइफ लिबर्टी, जो उसकी आजादी थी वो ले ली, और कैसे लिए, अनरीजनेबल और अनजस्ट लीगल प्रोसीजर के थ्रू। क्यों? क्योंकि आपने जो ट्रायल, जो मुकदमा चलाया वो तो बहुत गलत तरीके से चलाया, उसमें फेयर कुछ था ही नहीं, ठीक है। तो राइट टू लाइफ वायलेट हुआ शांति का। तो उसी चीज को ध्यान में रखते हुए fair trial कब कहलाएगा, जब आप आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ की रिस्पेक्ट करते हुए ऐसा ट्रायल करोगे by following a reasonable and just legal process. आप रीजनेबल और जस्ट लीगल प्रोसेस को जब फॉलो करोगे तब वो ट्रायल fair trial कहलाएगा। आया ना समझ में? तो ये इंटरेस्टिंग चीज थी, क्लियर। अब it is the essence of fair trial कि जब आप क्या देते हो किसी भी इंसान को एक रीजनेबल और जस्ट लीगल प्रोसेस प्रोसीजर्स को फॉलो करते हुए आप उसे कन्विक्ट करते हो या फिर उसे इनोसेंट डिक्लेयर करते हो, जो भी स्टेटमेंट देते हो, और ये होगा तभी आप कहेंगे कि हाँ यार ये ट्रायल क्या है, फेयर रहा है, ठीक है। अब सवाल आपके मन में फिर से जाग गया होगा, क्या शांति का ट्रायल फेयर था? तो देखो वैसे तो चैप्टर पूरा पढ़ते हैं आपको समझ में आ गया कि हाँ शांति का जो ट्रायल था वो फेयर था, क्योंकि शांति को सारी चीजें मिली, जैसे Did Shanti get a fair trial? तो हम यहां पे क्या लिखेंगे, एक बड़ा सा यस लिखेंगे, यस, ठीक है। हाउ, कैसे मिला उसे एक Fair Trial? तो ये देखो, Shanti was given a copy of chargesheet and all other evidences that the prosecution presented against her. Shanti को हर चीज मिली कि ये ये आरोप है तुम्हारे ऊपर, इस इस तरह से तुम्हारे ऊपर क्या किया जाएगा, आ, मुकदमा चलेगा, तुम्हें पता रहना चाहिए सब कुछ। तो शांति को पता, अगर ऐसा कुछ रहता है कि यार ये तो मेरी आ, मतलब मेरी मर्जी के खिलाफ है या फिर मेरी मर्जी नहीं, मतलब ये गलत है, तो शांति फिर अपने डिफेंस लॉयर के थ्रू क्या कर सकती है, अपने पॉइंट को रख सकती थी, ठीक है। तो इस सेंस में शांति को, शांति को क्या मिला, मौका मिला अपने आप को बोलने का। तो ये Fair Trial का एसेंस है, ठीक है। The trial was held in an open court in public view. Open court में हुआ ताकि जनता भी देख रही है कि अगर शांति गलत होगी तो गलत, सही है तो सही है, शांति का भाई भी देख रहा है वहां पे, ठीक है। तो अब क्या होता है, the trial was held in presence of accused. हाँ जी, अब क्या होता है, अगर मान लो कि शांति को बुलाया नहीं जाता और उसका सजा मिल जाती, तो शांति बोलती अब तुमने क्या किया मुझे क्या पता, कैसे सजा दे दी मुझे, मैंने तो चेन चुराई नहीं थी। लेकिन अभी शांति के सामने ही हुआ है, ठीक है। अगर मिसेस शिंदे कोई एविडेंस प्रेजेंट कर देती शांति के सामने तो शांति को सजा भी हो सकती थी, लेकिन कोई सबूत ही नहीं थी ना उनके पास। तो इस तरह से क्या है कि trial was held in the presence of accused, तो जिसके ऊपर आरोप लगाया उसके सामने कर दो सारी चीजें, सिंपल सी बात है, तब वो Fair Trial कहलाएगा। Shanti was defended by a lawyer. Advocate Roy was given an opportunity to cross examine all the prosecution's witnesses and present witness in Shanti's defence, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या है, शांति के पास लॉयर नहीं था, पैसे नहीं थे, गवर्नमेंट ने लॉयर दिया, ठीक है। उसके बाद में जो गवर्नमेंट ने लॉयर दिया, एडवोकेट रॉय जो थी, तो उन्होंने क्या किया, क्रॉस क्वेश्चन किए, किसको, प्रोसिक्यूशन को भी, ठीक है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर को भी, और अपने डिफेंस में, मतलब शांति के डिफेंस में उन्होंने विटनेसेस भी दिए, ठीक है, एविडेंसेस भी दिए कि यार देखो शांति बेगुनाह है। तो ये Fair Trial की एक बात हो गई, ठीक है। तो जज assumed her to be innocent, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे समझना। मान लो जज अगर ये सोच लेते हैं कि शांति गरीब है, इसने चोरी की होगी, पैसे भी मिले इसके पास में, तो क्या जज फिर इंपार्शियली अपना काम कर पाते हैं? नहीं कर पाते। तो यहां पे जज को सबसे पहले इंपॉर्टेंट जज का रोल जो होता है, जज को यह अज्यूम करना होगा कि जो अक्यूज्ड है वो इनोसेंट है, ठीक है। एक स्टेटमेंट है, accused is innocent until proven guilty. गांठ बांध लो इस चीज की, accused is innocent until proven guilty, मतलब जिसके ऊपर आरोप लगा रहे हो आप वो बेगुनाह है, कब तक, जब तक आप उसे गुनहगार साबित नहीं कर देते हो, ठीक है। और साबित कौन करेगा, पब्लिक प्रोसिक्यूटर का काम है, ठीक है। जज का काम क्या है, जज का तो यह मान के चलना है कि जिसके ऊपर आरोप लगा है वो बेगुनाह है, ठीक है। जो भी आरोपी जिसके ऊपर आरोप लगा है वो कटघरे में खड़ा है, वो बेगुनाह है, मैं तो नहीं मानता हूं उसे कि वो गुनहगार है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर को प्रूव करना होगा, एविडेंसेस दिखाना होगा कि हाँ ये क्या है, ये गुनहगार है, ठीक है। तो इसी प्रिंसिपल, इसी फिलोसॉफी के ऊपर पूरा हमारा जुडिशियल सिस्टम, क्रिमिनल सिस्टम चलता है कि accused is innocent until proven guilty. जब तक आप प्रूव नहीं कर दोगे तब तक वो अक्यूज्ड इनोसेंट रहेगा, बेगुनाह रहेगा, ठीक है। तो it was the responsibility of the prosecution, जो अभी ऊपर बताया मैंने आपको कि प्रोसिक्यूशन की, पब्लिक प्रोसिक्यूटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है to prove beyond reasonable doubt. क्या सुंदर शब्द लिखते हैं एनसीईआरटी वाले, देखो, to prove beyond reasonable doubt मतलब क्या है कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर को ये, ये मतलब एक तरह से दिखाना पड़ेगा कोर्ट में, ओपन कोर्ट में पब्लिक प्रोसिक्यूटर को ये प्रूव करना पड़ेगा बियॉन्ड रीजनेबल डाउट, मतलब किसी को कोई डाउट नहीं रहना चाहिए कि एविडेंस तो ऐसा गड़बड़ है, ठीक है। तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो प्रूव करे beyond reasonable doubt that Shanti was guilty. अगर उन्हें ऐसा लग रहा है कि शांति ने सही में चेन चुराई है तो उन्हें प्रूव करना पड़ेगा इन पब्लिक कोर्ट बिना किसी रीजनेबल डाउट के कि शांति ही गिल्टी है, ठीक है। और अब हम देखेंगे तो ये सारी चीजें फॉलो की गई थी कहां पे, शांति के केस में सब कुछ मिला, ओपन कोर्ट था, लॉयर मिला, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी पब्लिक प्रोसिक्यूटर के ऊपर थी और जज ने उसे क्या माना है, इनोसेंट माना है, जज ने अपना कोई जजमेंट नहीं दिया। अगर जज पहले से प्रिज्यूम करके बैठ जाते कि यही चोर हो सकती है तो क्या जज सही तरीके से काम करते, नहीं करते। तो जब सारी चीजें फॉलो हुई है तो तब हम क्या कहेंगे, therefore this case was a fair trial, this was an example of fair trial, ठीक है, ये एक एग्जांपल है fair trial का कि हाँ ऐसे fair trial होता है। क्लियर है, ये सारा सब कुछ मैंने आपको इस Video लेक्चर में बताया। अब जैसे अगर हम समराइज करें, ठीक है, लास्ट टॉपिक था, इसको समराइज करते हैं, चलो समराइज ऐसे करेंगे हम। देखो तो for a trial to be fair different person have different role to play. ऐसा नहीं है कि ट्रायल फेयर होने में जज का ही सिर्फ इंपॉर्टेंट काम होता है, हर इंसान का इंपॉर्टेंट रोल होता है, रोल ऑफ द जज। तो जैसे जज तो पूरी जजमेंट सुनेंगे, वो तो मैंने आपको भी बताया कि पूरी जजमेंट सुनना, पेशेंस से सुनना, ये नहीं कि उचक के जजमेंट दे दिया बस कि हाँ यही गलती है, ठीक है। उसके बाद में role of the public prosecutor, ये भी एक इंपॉर्टेंट होता है। एक Fair Trial में पब्लिक प्रोसिक्यूटर का ये काम नहीं होता कि बस प्रूव ही करना है, अगर उसे लगता है कि जिसके जो अक्यूज है वो सच में बेगुनाह है तो ये भी प्रूव कर दे कि ये तो बेगुनाह है भैया, ठीक है, ये लोग गलत आरोप लगा रहे हैं, ठीक। उसके बाद में रोल ऑफ डिफेंस लॉयर, तो डिफेंस लॉयर का तो काम होगा कि अप, अगर उस डिफेंस लॉयर का भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर वो सच में उसे प्रोटेक्ट करना है, मतलब सच में बेगुनाह है तो ही प्रोटेक्ट करे ना। देखो यहाँ पे बहुत सारे, लेकिन डिफेंस लॉयर जो है ना तो ये डिलेमा में फंस जाता है। कैसे डिलेमा में फंस जाता है? वो ऐसे डिलेमा में फंस जाता है, कभी-कभी डिफेंस लॉयर को पता होता है कि इसने मर्डर किया लेकिन बचाना है, तो वो अलग इशू पूरा अलग चल जाता है, जुडिशियल एथिक्स में चले जाता है। बाकी आपको ये समझना है कि डिफेंस लॉयर का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है for a trial to be fair. फिर क्या होता है, रोल ऑफ द पुलिस, तो पुलिस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। पुलिस चाहे तो उस मतलब जो स्टार्टिंग पॉइंट है ना, पुलिस जिधर डायरेक्शन देगी केस उधर जाएगा, तो पुलिस को ट्रायल को फेयर रखना एक बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है पुलिस का भी उसमें। क्लियर है? अब इन हिसाब से, मतलब इन सारे, अ, रोल्स के हिसाब से अगर हम समअप करें तो क्या समअप करेंगे हम, they all need to work to ensure that every citizen irrespective of their class, caste, gender, religion and ideological backgrounds get a fair trial when accused. ठीक है, और ये सारे लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो इंश्योर करें कि हर इंसान को एक Fair Trial मिले, वो अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अपने अपने रोल्स को पूरी इंटीग्रिटी के साथ में इंपार्शियली कंडक्ट करेंगे तो सबको Fair Trial मिल सकता है। हर उस इंसान को जो अक्यूज्ड है, जिसके ऊपर आरोप लगता है। जीवन में सबके ऊपर आरोप तो लगते ही लगते हैं, बस ये है कि कोर्ट तक कोई जाता है, कोई नहीं जाता है, ठीक। कोई पर्सनल लाइफ में आरोप लेके बैठा है तो कोई प्रोफेशनल लाइफ में। चलो वो हुआ, आज का प्रवचन खत्म होता है यहाँ पे, चैप्टर भी कंप्लीट होता है। आई होप यू एंजॉयड, सारी चीजें समझ में भी आई है एंजॉयमेंट के साथ साथ में। अभी मुस्कुराओ बढ़िया। इस चैप्टर में क्वेश्चन आंसर भी नहीं है, मतलब एज सच एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी नहीं है, तो चैप्टर हमारा यहाँ पे पूरी तरह से कंप्लीट हुआ। किसी को किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.